हेलो दोस्तों, आज बात करने वाला हूं मैं TDS के स्पेशल प्रोविजन के बारे में। हाँ जी दोस्तों, जिन्होंने अपनी income tax की रिटर्न आईटीआर फाइल नहीं करी है उनका यहाँ पे TDS जो कटेगा वो higher rate पे कटेगा। TDS का एक नया प्रोविजन आ गया है जो कि 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल हो जाएगा। चलिए समझते हैं कि क्या रेट होगा और किसके किसके लिए ये एप्लीकेबल है नया प्रोविजन। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों, बात करने वाला हूँ section 206AB के बारे में, जो कि TDS के लिए नया प्रोविजन ऐड किया गया है फाइनेंस एक्ट बीस इक्कीस के जरिए, और यह 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल है। मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 21-22 और असेसमेंट ईयर 22-23 के लिए एप्लीकेबल है। क्या है section 206AB? देखो समझो क्या है section 206AB। तो यहाँ पे बात करूँ, TDS रिक्वायर्ड होगा डिडक्ट करना जब कोई अमाउंट पे किया जाएगा इनकम के रूप में या अमाउंट क्रेडिट किया जा रहा है, किसके द्वारा? एक डिडक्टर के द्वारा। किसको? एक स्पेसिफाइड पर्सन को। तो TDS higher rate पे कटेगा। समझना, एक स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब क्या हो गया? स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब ये हो गया तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट को सेटिस्फाइड करेगा तो वो स्पेसिफाइड पर्सन की कैटेगरी में आ जाएगा। पहला कि यहाँ पे जो एसएससी है उसने अपने दो असेसमेंट ईयर की income tax की रिटर्न फाइल नहीं किया है, और दूसरी कंडीशन ये है कि जो income tax return file करने की जो ड्यू डेट है वो एक्सपायर हो चुकी है अंडर section 139 सबसेक्शन 1 के हिसाब से, और प्रीवियस 2 ईयर के अंदर उसका जो TDS है वो 50,000 हो या उससे ज़्यादा हो। अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड होते हैं तो वो पर्सन स्पेसिफाइड पर्सन कहलाएगा, और ऐसे पर्सन का डिडक्टर के द्वारा यहाँ पे TDS डिडक्ट किया जाएगा higher rate पे। रेट अलग अलग हैं, इन रेट में से जो भी हायर होगा उस रेट पे कटेगा। तो तीनों पॉइंट को देखना है, तीनों पॉइंट को देखने के बाद ये आइडेंटिफाई करना है कि higher rate कौन सा है। तो रेट कैसे निकालेंगे? पहले पॉइंट में बोलता है कि जो भी रेट है उस रिलेवेंट प्रोविजन का उसके दुगना रेट होगा। मान लीजिए, मान के चलिए कि 94C के अंदर आ, अगर कोई इंडिविजुअल है तो 1% का रेट है TDS का। अगर मैं इसका दुगना रेट निकाल लूँ यानी 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी 2% का रेट हो गया। अब इनफोर्स बोलता है, इनफोर्स ट्वाइस बोला, यानी दुगना रेट इनफोर्स, तो दुगना रेट हो गया, या फिर फाइव परसेंट, फाइव परसेंट। अब ये तीन रेट आ गए मेरे पास, 2%, 2% और 5%। इसमें से higher rate कौन सा है? 5% वाला। तो 5% एप्लीकेबल हो जाएगा और 5% के हिसाब से TDS कट जाएगा। लेकिन सभी केस में 5% एप्लीकेबल नहीं होगा। मान के चलिए अगर रेंट के ऊपर TDS है 94I के अंदर तो 10% का रेट होता है TDS का, ठीक है। अगर मैं इसका दुगना रेट निकाल लूँ यानी 20%, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट में बोलता है कि इनफोर्स ट्वाइस, यानी इनफोर्स दुगना रेट, यानी 20% फिर से, फिर 5%। अब इस केस में higher rate कौन सा है? इस केस में higher rate 20% वाला है, तो 20% के हिसाब से TDS कटेगा। यानी higher rate को आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि higher rate कौन सा है। और दोस्तों बात करूं ये सेक्शन किस पे एप्लीकेबल नहीं हो, तो दोस्तों ये सेक्शन उन ट्रांजैक्शन पे एप्लीकेबल नहीं होगा जिस पे पहले से TDS एप्लीकेबल है। जैसे TDS ऑन सैलरी के ऊपर 192 के अंदर या TDS एक्यूमुलेटेड बैलेंस है पीएफ का, उसके ऊपर अगर TDS डिडक्ट किया गया एम्प्लॉय का सेक्शन 192 ए के अंदर, उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। या TDS on winning from lottery है या क्रॉस वर्ड पजल है 94 बी के अंदर, तो उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। 94 डबल बी के अंदर TDS winning from horse race, उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। या फिर TDS under section 194 LBC जिसके ऊपर एप्लीकेबल है उसके ऊपर ये वाला सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। और सेक्शन 194 एन जिस ट्रांजेक्शन पे एप्लीकेबल है उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। और ऐसे ट्रांजेक्शन जिस पे टीसीएस एप्लीकेबल है उसके ऊपर भी ये वाला जो प्रोविजन है TDS का section 206 A B applicable नहीं होगा। तो बात बड़ी सिंपल है, साधारण सी भाषा में बताता हूँ। सेक्शन 206 ए बी कब लगाना है आपको, ध्यान से कुछ बातों को ध्यान में रखना है आपको। अकाउंटिंग करते वक्त इन प्रोविजन को ध्यान से रखेंगे, बड़ा सिंपल है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखो समझो, सबसे पहले क्या देखना है कि अगर उस पर्सन का तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होना चाहिए सेक्शन 206 ए बी के लिए। देखो पहला क्या है कि उस एसएससी ने दो असेसमेंट ईयर की रिटर्न को फाइल नहीं करी, जिसका आप TDS डिडक्ट कर रहे हैं, ठीक है, उसने दो असेसमेंट ईयर की रिटर्न को फाइल नहीं करी। दूसरी कंडीशन, income tax return की जो फाइलिंग करने की डेट है वो एक्सपायर हो चुकी है 139 सबसेक्शन 1 के अंदर। और तीसरी कंडीशन कि उसका दो प्रीवियस ईयर के अंदर जो TDS डिडक्ट ऑलरेडी डिडक्ट हुआ हुआ है वो पचास हज़ार है या उससे ज़्यादा है। अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाते हैं तो उस केस में सेक्शन 206 ए बी के हिसाब से TDS डिडक्ट होगा, वो भी Higher rate पे होगा। रेट को आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना होगा। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये आती है, समस्या ये आती है कि आपको पता कैसे चलेगा कि एसएससी ने अपने लगातार दो असेसमेंट ईयर की रिटर्न फाइल करी है या नहीं करी है। अभी इसके लिए गवर्नमेंट की साइड से भी क्लेरिफिकेशन नहीं है, ये सीबीडीटी शायद हो सकता है एक जुलाई से पहले इसके लिए कोई क्लेरिफिकेशन लेके आए। पचास हज़ार का अमाउंट ज़्यादा जो TDS कटा है या पचास हज़ार कटा है वो तो आप ट्वेंटी सिक्स ए एस से चेक कर लोगे कि उसके पूरे साल का प्रीवियस टू ईयर के अंदर जो TDS डिडक्ट हुआ है पचास हज़ार है या उससे ज़्यादा है, वो आप ट्वेंटी सिक्स ए एस से चेक कर लोगे। लेकिन इसका income tax return उसने फाइल करी है या नहीं करी है, ये आपको पता करने के लिए क्या होगा, अगर क्लेरिफिकेशन नहीं भी आती है तो आपको income tax return की उससे कॉपी मंगानी होगी। अगर कॉपी नहीं देता है या मना करता है कि रिटर्न फाइल नहीं हुई तो उस केस में आपको 206 ए बी के हिसाब से प्रोविज़न देखने हैं, उस हिसाब से अकाउंटिंग करनी है। बाकी देखते हैं सीबीडीटी क्या क्लेरिफिकेशन देती है इसके लिए। जैसे कुछ क्लेरिफिकेशन आएगा मैं आपके सामने इसी तरह वीडियो के माध्यम से लेके आता रहूँगा। तो दोस्तों ये था एक कमाल का कंटेंट जो मैं आपके सामने लेके आया। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।